Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं सुपर टेस्टी मटन करी बनाने का एकदम आसान तरीका शेयर करने वाली हूँ, जो आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम मटन लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मटन को अच्छे से दो से तीन पानी धो लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मटन को मैंने अच्छे से धो लिया है। मटन को धुलने के बाद मैं बर्तन को थोड़ा सा टेढ़ा कर दी थी ताकि पानी साइड में आ जाए और सारा पानी हटा ली हूँ। मटन में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, मटन बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। इधर पांच मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने इस तरीके से लंबाई में पतले पतले स्लाइस कर लिया है। आप चाहें तो प्याज को बारीक टुकड़ों में भी काट करके ले सकते हैं। अगर वजन से देखेंगे तो प्याज 400 ग्राम के आसपास हैं। तो चलिए अभी इनको साइड में रखेंगे और सबसे पहले मसाला रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं लहसुन, टमाटर, अदरक और हरी मिर्च। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक मिक्सर का जार लेंगे और इसमें ऐड करेंगे लहसुन। तो मैंने यहाँ पे दो गांठ लहसुन के कलियों को छील करके लिया है। दो हरी मिर्च ऐड करेंगे, इसमें हरी मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। दो इंच अदरक और दो मीडियम साइज के टमाटर को ऐसे रफली चॉप कर लिया है। साथ ही में डाल देंगे एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, बारह से पंद्रह काली मिर्च के दाने, तीन छोटी इलायची या हरी इलायची, तीन लौंग, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब हम मसालों को पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मसाले पीस चुके हैं, ये देखिए, और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। तो चलिए अभी इनको साइड में रखेंगे। अब चूल्हे पर चढ़ा देंगे प्रेशर कुकर। गैस ऑन करके इसमें डालेंगे तीन से चार बड़ा चम्मच तेल। मैंने यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है क्योंकि मटन करी सरसों के तेल में ही बहुत डिलीशियस बनकर तैयार होते हैं। लेकिन अगर आपको सरसों का तेल ना पसंद हो तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें ऐड करेंगे कुछ खड़े मसाले। आधा छोटा चम्मच जीरा, थोड़ी सी जावित्री, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची हरी इलायची, एक बड़ी इलायची या काली इलायची और दो लौंग। इन खड़े मसालों में से कोई भी मसाले आप स्किप कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल ना हो। और हाँ, मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता का इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन आप चाहें तो इसमें तेज़पत्ता भी डाल सकते हैं। अब इन खड़े मसालों को कुछ सेकंड तक फ्राई होने देंगे। जैसे ही खड़े मसाले हल्के से फ्राई हो जाते हैं, इसमें डाल देंगे स्लाइस किए हुए प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से डीप गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्राई करते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि प्याज चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारे बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हैं इनका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है। देखिए, तो बस प्याज को हमें इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे मटन। अब हम मटन को प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर मटन को दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। तो ऐसे मटन को फ्राई कर लेने से ना मटन में बहुत ही बढ़िया सौंधा सौंधा सा फ्लेवर आ जाता है, जिससे कि हमारा मटन करी बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होता है।
तो मटन को फ्राई करते समय बीच बीच में ऐसे चलाते हुए, मिक्स करते हुए इनको फ्राई करेंगे ताकि मटन चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो ऐसे बीच बीच में चलाते हुए इनको फ्राई करें। तो दो से तीन मिनट हो गए मुझे मटन को फ्राई करते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पर, और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मटन बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। देखिए इन पर हल्का सा गोल्डन लेयर भी आ गया है। तो बस मटन को इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। अगर आप मटन को इससे ज़्यादा फ्राई कर देंगे तो मटन हार्ड हो जाएंगे और इनका सॉफ्टनेस ख़त्म हो जाएगा। अब हम इसमें डाल देंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे। जार में थोड़ा सा पानी डाल करके क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। साथ ही में डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा, और स्वाद अनुसार नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। अब हम मीडियम फ्लेम पर मसालों की खूब अच्छे से करेंगे भुनाई, क्योंकि जितने अच्छे से मसाले भुने रहेंगे ना फ्रेंड्स, उतना ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होगा हमारा मटन करी। तो मसालों को खूब अच्छे से भुनिएगा। तो मसालों को ढक करके मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट तक भुनेंगे और बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ अच्छे से कुक हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो इनको भूनते समय बीच बीच में ऐसे ढक्कन हटा हटा करके चलाते ज़रूर रहिएगा, नहीं तो ये नीचे से एक ही तरफ जल जाएंगे और चारों तरफ अच्छे से कुक नहीं होंगे। तो ऐसे बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते हुए इनको भूनेंगे और फिर से ढक देंगे। तो 10 से 12 मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इनमें से तेल सेपरेट होने लगे हैं और मसाले खूब अच्छे से भुन गए हैं। तो बस अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इनको ढक करके 5 मिनट तक और भुनेंगे। तो 5 मिनट और हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें खूब अच्छे से भुन गए हैं। देख रहे हैं ना, प्याज देखिए गल कर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। तो जब इस तरीके से मसालों की खूब अच्छे से भुनाई करते हैं ना, तो मसाले खूब अच्छे से कुक हो जाते हैं और मसालों का फ्लेवर मटन के अंदर बहुत ही अच्छे से चला जाता है और मटन भी 20 टू 25% तक यहीं पे कुक हो जाता है। अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना आपको ग्रेवी रखना हो, कम या ज़्यादा। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगी अगर आप परफेक्ट ग्रेवी वाली मटन करी बनाना चाहते हैं ना, तो पानी उतना डालिएगा कि ऐसे जब हम मटन को मिक्स करें तो ग्रेवी में मटन अच्छे से डूबा हुआ होना चाहिए ऐसे। अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही इनको एक बार और अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा करके स्टार्टिंग की 2 सीटी मीडियम फ्लेम पर लगने देंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर इनको 15 से 20 मिनट तक पकने देंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और जब प्रेशर अच्छे से निकल जाएगा तब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन हटाएंगे।
तो प्रेशर बिल्कुल अच्छे से निकल गया, तब मैं प्रेशर कुकर का ढक्कन हटा रही हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सुपर डिलीशियस मटन करी बन के रेडी है एकदम आसान तरीके से। और आप देख सकते हैं हर एक मटन के पीसेस कितने बढ़िया से गल कर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। करी आपको थोड़ी सी पतली दिख रही होगी, लेकिन दो से तीन मिनट इनको ऐसे ही छोड़ेंगे ना तो करी बहुत गाढ़ी हो जाएगी। तो चलिए अब मैं आपको मटन तोड़ करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं मटन कितने ईजिली मैश हो जा रहे हैं। मैं इनको बहुत ही आराम से दबा रही हूँ। तो हमारा मटन खूब अच्छे से कुक हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कोई कोई मटन जल्दी से गलता नहीं है, वो मटन के क्वालिटी पे डिपेंड करता है कि आपका मटन कैसा है। अगर मटन जल्दी से ना गले तो आप पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर और पका लीजिए, मटन खूब अच्छे से गल जाएगा। तो मैंने हरा धनिया को अच्छे से इसमें मिला दिया है। अब हम इनको ढक करके दो से तीन मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। ऐसा करने से हरा धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला भी जाएगा और करी बहुत ही बढ़िया गाढ़ी भी हो जाएगी। तो चलिए अब मैं आपको दो मिनट के बाद दिखाती हूँ। तो हरा धनिया डालने के बाद दो से तीन मिनट हो गए मुझे इनको ऐसे ही ढके हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, देख रहे हैं करी, देख रहे हैं कितनी गाढ़ी हो गई है। पहले जब हम लोग गैस का फ्लेम बंद करके कुकर का ढक्कन खोले थे तो करी मतलब एकदम पतली थी, और अब देखिए तो जैसे ही करी हल्की सी ठंडी होती है ऐसे एकदम गाढ़ी हो जाती है। तो हमारी परफेक्ट ग्रेवी वाली सुपर डिलीशियस मटन करी बन के रेडी है। अब हम इनको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ना कितना आसान तरीका है बनाने का, और ये खाने में सुपर डिलीशियस लगता है। तो हमें इसमें कोई अलग से स्पेशल मसालों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, घर के बेसिक मसालों से बनकर ये तैयार होता है और ये खाने में सुपर डिलीशियस लगता है। तो इस तरीके से एक बार मटन करी ज़रूर बना करके देखिएगा, ये रेसिपी आपको और आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।